नमस्ते ऑल स्टूडेंट ऑफ Gyan Ka Adda। दोस्तों आप सभी का स्वागत है Rajasthan GK की क्लास में। ये जो क्लासेज है ये सभी विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट है जो पटवारी, ग्राम सेवक, आरएएस, रेट की तैयारी कर रहे हैं। कॉमन क्लासेज हो रही है Rajasthan GK की। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना तो ये क्लास अटेंड कर लो, नैया पार है, एग्जाम में टॉप मार जाओगे यदि रेगुलर ये क्लासेज आपने अटेंड किए तो, ये हमारी गारंटी है। और फिर भी अगर आपको कोई भी स्टडी मटेरियल चाहिए, कोई भी टॉपिक चाहिए, कमेंट करो आप, हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। और टेलीग्राम चैनल और फेसबुक पेज पर आपको मॉडल पेपर और प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। क्लासेज जो हैं वो रेगुलर चल रही हैं, किसी भी स्टूडेंट को डिस्टर्ब होने की जरूरत नहीं है। हिंदी, साइंस, मैथ, रीजनिंग सब क्लासेज हो रही हैं, आप निश्चिंत रहो। टाइमिंग जो है वो मैं आपको रेगुलर बता रहा हूं, अपडेट कर रहा हूं। एक बजे क्लासेज होती है, तीन बजे क्लास होती है, पांच बजे होती है और एक क्लास सात बजे होती है। राजस्थान करंट जीके की क्लास भी जो है वो नियमित रूप से चल रही है और वो भी आप पढ़ते रहो, तैयारी अच्छी हो जाएगी। Rajasthan GK का जो करंट है ना वो भी साथ के साथ तैयार कर लो। आज की जो क्लास है ये, इस क्लास में जो आप जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है राजस्थान के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी और उनकी जो रचनाएं जो हैं, उनकी पुस्तकें जो हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। उसमें विजय सिंह पथिक जी, अर्जुनलाल सेठी जी, केसरी सिंह बारहठ जी, जोरावर सिंह बारहठ, गोपाल सिंह खैरवा, जमन जमनालाल बजाज और दामोदर दास जी के बारे में पूरी डिटेल से आज की इस क्लास में आप पढ़ेंगे। दोस्तों यदि हम बात करें राजस्थान के इतिहास की, तो राजस्थान का इतिहास राजस्थान ही नहीं, भारत ही नहीं, पूरे विश्व में अपनी पहचान रखता है, क्योंकि राजस्थान एक रंगीला प्रदेश है। यहाँ विभिन्नताओं का राज्य होने के कारण अलग-अलग वेशभूषा, अलग-अलग भाषाएं हैं। और यदि हम बात करें स्वतंत्रता की, तो स्वतंत्रता के समय में, स्वतंत्रता आंदोलन में राजस्थान के महान वीर सपूतों ने भाग लिया और इसी धरती पर महाराणा प्रताप जैसे महान योद्धाओं ने जन्म लिया। तो आज उन महान व्यक्तियों के बारे में आप कंप्लीट पूरी डिटेल से पढ़ेंगे, जो जिनके बारे में क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, पूछे जाएंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट होने वाली है क्लास, ध्यान से पढ़ें, पूरा टॉपिक आपकी स्क्रीन पे रहेगा। विजय सिंह पथिक, विजय सिंह पथिक उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के रहने वाले थे और विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम था भूप सिंह। क्या नाम था? भूप सिंह, ये याद रखना।
पथिक जी का वास्तविक नाम भूप सिंह। क्रांतिकारी गतिविधियों में लिप्त होने के कारण उन्हें टाडगढ़ जेल, जो कि अजमेर में है, वहां बंद कर दिया गया। क्योंकि ये क्या थे कि उस समय में जब स्वतंत्रता के लिए कुछ घटनाएं हो रही थी, कुछ क्रांतिकारी गतिविधियां हो रही थी, उनमें इन्होंने भाग लिया। इसके कारण इन्होंने इनको टाडगढ़ जो जेल है अजमेर में, वहां इनको बंदी बना दिया। यहां से रिहा होने के बाद इन्होंने अपना नाम जो है ये विजय सिंह पथिक रख लिया। और पहले नाम क्या था भाई इसका? भूप सिंह था इनका। बाद में इन्होंने अपना नाम विजय सिंह पथिक कर लिया। चित्तौड़गढ़ के ओजड़ी गांव में विद्या प्रचारिणी सभा की इन्होंने स्थापना की। ये लो जी, आप ये नोट कर लो, विद्या प्रचारिणी, विद्या प्रचारिणी सभा की स्थापना किसने की? विजय सिंह पथिक। उन्नीस सौ उन्नीस में अमृतसर अधिवेशन कांग्रेस में इन्होंने उन्हीं के कहने पर तिलक ने बिजोलिया किसान आंदोलन के पक्ष में प्रस्ताव रखा। और इनकी पुस्तक का जो नाम है वो है what are the Indian state. Important, important मेरे भाई, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट शब्द। विजय सिंह पथिक का पुस्तक का नाम क्या है? What are the Indian states, ये इनकी पुस्तक का नाम है। और उसके बाद में हम बात करते हैं प्रमुख जो स्वतंत्रता सेनानी हैं अर्जुनलाल सेठी जी के बारे में। अर्जुनलाल सेठी जो हैं वो 1913 ईस्वी के जो हैं वो निमेज आरा बिहार हत्याकांड में इनका नाम आया था। पहली बार 1913 में एक निमेज आरा जो कि बिहार में एक हत्याकांड हुआ, उनमें अर्जुनलाल सेठी का नाम आया। और ये दिल्ली षड्यंत्र केस में भी ये जुड़े हुए थे, उसमें भी इन्होंने भाग लिया था। अंग्रेजों ने अर्जुनलाल सेठी को गिरफ्तार करके वेलूर जेल, कहाँ पे है? कर्नाटक में, वहां बंद कर दिया कि बोला भाई अर्जुनलाल सेठी जी आप यहां आराम करो, आप क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग ले रहे हो, आप यहां बैठ जाओ, आपको बंदी बनाया जाएगा। अब क्या किया अर्जुनलाल सेठी ने कि वहां से रिहा हो गए और वहां से जैसे ही वो रिहा हुए तो कांग्रेस के जो असहयोग आंदोलन जो चल रहा था ना, उसमें कूद पड़े। अर्जुनलाल सेठी जी जैसे ही वेलूर जेल से रिहा हुए तो उन्होंने रिहा होते ही कांग्रेस के असहयोग आंदोलन में भाग ले लिया और उसमें कूद पड़े। उसके बाद में एक बहुत बड़ी घटना घटित हुई, काकोरी षड्यंत्र केस। कब की घटना है? 9 फरवरी 1925 की घटना है। इसके मुख्य आरोपी कौन थे? अशफाक उल्ला खां को उनके फरारी के दिनों में अपने पास रखा था।
अर्जुनलाल सेठी की जब बुढ़ापा आया अर्जुनलाल सेठी में, या उनका लास्ट वक्त जो था, उनका लास्ट जो अंतिम दिन जो थे, उन दिनों में अजमेर में एक मदरसे में अरबी फारसी पढ़ाते थे और मरने पर इनको दफनाया था। जब उनका लास्ट टाइम आया ना, अंतिम दिन जो थे, उनके दौरान वो अजमेर के एक मदरसे में पढ़ाने लग गए और उनको जलाया नहीं गया था, दफनाया गया था। अर्जुनलाल सेठी ने सांप्रदायिक सौहार्द को प्रोत्साहन दिया और इनके तीन नाटक हैं। कौन कौन से? महेंद्र कुमार, मदन पराजय और पारसिक। अर्जुनलाल सेठी की हम बात करें उनकी पुस्तकों की, तो उनकी प्रमुख पुस्तकें हैं स्त्री मुक्ति, शूद्र मुक्ति। और अपनी अजमेर यात्रा के दौरान गांधी जी स्वयं सेठी जी से मिलने गए थे। सेठी जी से मिलने गए जब गांधी जी जब अजमेर की यात्रा पे थे, अजमेर जब आए थे, तो वो अर्जुनलाल सेठी से पर्सनली मिलने गए। इतनी खासियत थी उनकी, इतनी अहमियत थी उनकी कि गांधी जी चल के गए अर्जुनलाल सेठी जी से मिलने कि बोला यहाँ राजस्थान आया हूँ, अजमेर आया हूँ, तो अर्जुनलाल सेठी से तो मिलेंगे। केसरी सिंह बारहठ, दोस्तों केसरी सिंह बारहठ शाहपुरा भीलवाड़ा के चारण परिवार में इनका जन्म हुआ। मेवाड़ व कोटा रियासतों की में कुछ समय तक इन्होंने कार्य किया। उसके बाद में 1915 ईस्वी में कोटा के महंत कौन थे, प्यारे लाल की हत्या में इनका नाम आया और उन्होंने उनको हजारीबाग जेल जो कि झारखंड में है वहां बंद कर दिया गया। कोटा के एक महंत थे प्यारे लाल, उनकी डेथ हुई, उनकी हत्या कर दी गई 1915 में, तो उसमें उनका नाम आ गया। 1903 ईस्वी में मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह को लॉर्ड कर्जन के दिल्ली दरबार में भाग लेने से रोकने के लिए तेरह चेतावनी सोरठे दोहे लिखे इन्होंने और इनको कहते हैं, इनका नाम दिया गया चेतावनी रा सूटिया, इसको कहा गया। श्यामजी कृष्ण वर्मा मेवाड़ के दीवान रहे थे और इनको मेवाड़ लाने का श्रेय जो है ये भी केसरी सिंह बारहठ को ही जाता है। केसरी सिंह बारहठ के शिक्षा संबंधी जो विचार हैं उनकी यदि हम बात करें तो उनमें उन्होंने अंग्रेजी की अपेक्षा सौ भाषा हिंदी का समर्थन किया, अर्थात हिंदी के ये पक्षकार थे। और राजा महाराजा व सामंतों के पुत्र पुत्रियों को मेयो कॉलेज के स्थान पर स्वदेशी संस्थाओं में पढ़ाने के लिए इन्होंने प्रेषित किया, उनको मोटिवेट किया। और इन्होंने यानी कि केसरी सिंह बारहठ ने एक क्षत्रिय कॉलेज की स्थापना का जो है ये परामर्श भी उनसे लिया गया और उन्होंने इसके लिए एक प्रस्ताव भी दिया कि एक लड़कियों के लिए भी कॉलेज की स्थापना की जाए।
केसरी सिंह बारहठ ने उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड के बजाय जापान भेजे जाने की सलाह दी। अब बात करते हैं जोरावर सिंह बारहठ जी की। दोस्तों जोरावर सिंह बारहठ जो है ये केसरी सिंह बारहठ के छोटे भाई थे। कौन थे ये? केसरी सिंह बारहठ और जोरावर सिंह बारहठ दोनों भाई थे, ये याद रखना। क्या थे ये नाते में? भाई थे रिलेशन में। दिल्ली षड्यंत्र केस के मुख्य आरोपी थे, परंतु अंग्रेजों द्वारा गिरफ्तार नहीं किए जा सके। प्रताप सिंह बारहठ केसरी सिंह बारहठ के पुत्र थे, जो कि बनारस षड्यंत्र केस में इनका नाम आया था और बरेली जेल में पुलिस द्वारा प्रताड़ित किए जाने पर इनकी मृत्यु हो गई। राव गोपाल सिंह खैरवा, राव बिहारी बोस ने पूरे भारत में एक साथ षड्यंत्र क्रांति की योजना बनाई। वह उनके लिए 21 फरवरी 1915 का दिन जो है वो फिक्स किया गया कि इस दिन आंदोलन किया जाएगा। और इस क्रांति के लिए राजस्थान की जिम्मेदारी जो है ये गोपाल सिंह खैरवा को दी गई। क्रांति का पहले ही पर्दाफाश हो जाने पर गोपाल सिंह खैरवा को टाडगढ़ जेल जो कि अजमेर में थी उसमें बंद कर दिया गया और यहां से वो फरार हो गए, यहां से भाग गए, जेल तोड़कर भाग गए। कौन? गोपाल सिंह खैरवा। कौन सी जेल से? अजमेर की टाडगढ़ जेल से। यहां से भाग जाने के बाद में इनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया, पुलिस ने दोबारा पकड़ लिया और अजमेर जेल में इनको डाल दिया। हीरालाल शास्त्री, हीरालाल शास्त्री की जो प्रमुख पुस्तक है दोस्तों वो है प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र। और हीरालाल शास्त्री ने प्रलय प्रतीक्षा नमो नमो गीत लिखा। इनकी पत्नी रत्ना शास्त्री को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया। महिलाओं में सर्वप्रथम पद्म पुरस्कार है ये। जमनालाल बजाज, जमनालाल बजाज जो हैं ये सीकर के काशी का वास, सीकर के काशी का वास के रहने वाले थे और इन्हें गांधी जी के पांचवें पुत्र व गुलाम नंबर फोर, ये याद करो, ये कमेंट में लिखो भाई और अपने डायरी में भी लिख लो, भूलना मत ये, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। गांधी जी के पांचवें पुत्र और गुलाम नंबर फोर कहा जाता था। इनकी पत्नी जानकी देव बजाज पुरस्कार ने समाज सुधार के कार्य किए। रमेश स्वामी जो कि भूसावर भरतपुर से बिलोंग करते थे, पांच फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में एक बेगार विरोधी आंदोलन में से बस से कुचलकर मार दिया गया इनको। शांतिलाल आंदीलाल पांच अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को उदयपुर में पुलिस की गोलियों के शिकार हो गए। और राजस्थान में बहुत सारे क्रांतिकारी थे जिन्होंने अपनी स्वतंत्रता के लिए आंदोलन लड़ा और अपने प्राणों का न्योछावर किया। उनमें एक थे दामोदर दास राठी जो कि पोकरण जैसलमेर के रहने वाले थे और ब्यावर में करसना मिल की इन्होंने स्थापना की अठारह सौ नवासी में। हिंदी साहित्य समिति के अध्यक्ष अमृतलाल चतुर्वेदी की प्रेरणा से ये करसना मिल के बही खातों का काम हिंदी में करना प्रारंभ किया इन्होंने।
नागरी प्रचारिणी सभा जो है इसकी स्थापना की इन्होंने, जो कि देवनागरी के लिए फेमस है। और इन्हीं के कहने पर अजमेर के कमिश्नर ने क्या किया कि अजमेर के सभी कार्यालयों में हिंदी में कार्य करने या हिंदी का प्रयोग करने की अनुमति दी। क्रांतिकारियों को धन की सहायता देते थे ये, और इन्हें राजस्थान का भामाशाह कहते हैं। क्या कहते हैं दामोदर दास जी को? दामोदर दास राठी जी को राजस्थान का भामाशाह के उपनाम से भी जाना जाता था। तो दोस्तों ये था आज की क्लास का टॉपिक। अगर टॉपिक आपको अच्छा लगा हो तो आप इस टॉपिक को लाइक और शेयर जरूर करें। कल की क्लास में दोबारा फिर एक नए टॉपिक के साथ इसी टाइम पर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।